Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग इस वीडियो में SSC CGL 2021 के Strategy के बारे में डिस्कस करेंगे। आने वाले जो चार Months हैं उसमें आपको किस तरीके से रीजनिंग, मैथ्स, जीके और इंग्लिश का तैयारी करना है, ये सब हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। जो भी beginners हैं, जिसका भी फर्स्ट अटैम्प्ट होने वाला है सीजीएल के लिए, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें मैंने ए से लेकर जेड तक जितना भी इंफॉर्मेशन हो सकता है वो पूरा देने का कोशिश किया है। ठीक है, तो कंप्लीट इस वीडियो को देखना है आपको, रीजनिंग, मैथ्स, जीके और इंग्लिश के Complete Strategy इस वीडियो में मिल जाएगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट डेट्स देखते हैं कि कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट डेट्स है। ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है SSC CGL का अब ये स्टार्ट हो गया है। यहाँ देखिए 23 दिसंबर 2021 से लेकर 23 जनवरी 2022 तक आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट डेट है वो है आपका कि कब होने वाला है आपका टीयर वन का एग्ज़ाम। तो अप्रैल का यहाँ पर दिया गया है टाइम, अप्रैल 2022। ठीक है, तो किसी भी डेट को हो सकता है अप्रैल का, तो आपको मान के चलना है कम से कम जो है फर्स्ट वीक तक आपके पास टाइम है, इसके बाद ही जो है एग्ज़ाम होगा। ओके गाइस, तो आपके पास कितना टाइम है यहाँ पर देखते हैं कितना टाइम है आपके पास। तो जनवरी में 25 डेज़ मैंने लिया है, टोटल 31 डेज़ में 25 डेज़। निश्चित है कि 5-6 दिन आप डिस्टर्ब हो सकते हैं। फर्स्ट जनवरी भी है, 26 जनवरी भी है, बहुत सारा चीज़, कुछ काम भी हो सकता है पर्सनल। तो 31 डेज़ में आपके पास 25 डेज़ है। फरवरी में 28 डेज़ में 25 डेज़, 31 डेज़ मार्च में यहाँ पे 25 और अप्रैल में आपके पास मोटा मोटी 10 दिन है। तो ऐसे है आपके पास टोटल 100 डेज़, लेकिन जो इफेक्टिव डेज़ है जिसमें आप निश्चित है कि आप अपने आप को तैयारी के लिए झोंक देंगे, वो है आपके पास 85 डेज़। 15 दिन जो है ये ग्रेस पीरियड ले लिए हैं कि अगर कोई बच्चा अगर इसका भी यूटिलाइज करता है तो निश्चित है कि बहुत ही अच्छा होगा। तो टाइम मोटा मोटी आपके पास 85 से लेकर 90 डेज़ है आउट ऑफ 100 डेज़। और इसी 100 डेज़ में आपको ये यहाँ पर जो आप देख रहे हैं रीजनिंग, जीए, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और इंग्लिश, इन सब का आपको तैयारी करना है। ठीक है, रीजनिंग में टोटल 25 क्वेश्चंस आएंगे 50 मार्क्स के लिए, जीए में भी 25 क्वेश्चंस आएगा 50 मार्क्स के लिए, मैथ्स में भी 25 क्वेश्चन आएगा 50 मार्क्स के लिए, इंग्लिश में भी 25 क्वेश्चन आएगा 50 मार्क्स के लिए। टोटल आपके पास होंगे एक घंटा, यानी कि 60 मिनट्स में आपको टोटल 100 क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। टारगेट आपको रखना है कि कम से कम 160 के ऊपर आपका तैयारी हो। ठीक है, 160 से ऊपर ही आपका मार्क्स आए आउट ऑफ 200।
ओके, तो एकदम आपको स्पीड पे भी आपको ध्यान देकर चलना है और अपने एक्यूरेसी पे। तो अब रीजनिंग, जीए, मैथ्स, इंग्लिश, इन सब का कैसे तैयारी करना है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे रीजनिंग का। तो रीजनिंग में देखिए आपको माइंड में अभी से ही सेट करके रखना होगा, क्योंकि आप जानते हैं कि आपके पास टोटल 60 मिनट्स है और 60 मिनट्स में चार सेक्शन को आपको सॉल्व करना है। तो रीजनिंग के लिए आप 15 से 20 मिनट का टाइम लेकर चलेंगे। यही 15 से 20 मिनट टाइम में आपको पेपर को सॉल्व करना है 25 क्वेश्चंस को। तो अभी से ही यानी कि डे वन से ही आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना होगा स्पीड पे और अपने एक्यूरेसी पे। ऐसा नहीं हो कि आप बना दें 25 क्वेश्चंस और उसमें 5-6 क्वेश्चंस आप रॉन्ग करके चले हैं, नहीं, एक्यूरेसी आपका एकदम तगड़े लेवल का होना चाहिए। रीजनिंग में एक क्वेश्चन गलत हो जाए तो थोड़ा सा ठीक है, ये फिजिबल है, लेकिन अगर आप 4-5 क्वेश्चन गलत करते हैं तो ये आप ब्लंडर कर रहे हैं एग्जाम में। तो अभी से ही आपको माइंड में ये सेट करके चलना पड़ेगा कि 15 से 20 मिनट में आपको पेपर को सॉल्व करना है। रीजनिंग के सिलेबस की बात करें तो वर्बल और नॉन वर्बल ये दो हैं आपके। वर्बल में आपका alphabet test, analogy, arithmetic reasoning, blood relation, classification, coding decoding, distance and direction, syllogism, matrix, logical Venn diagram and missing number. यहाँ से क्वेश्चन आते हैं और हर एक टॉपिक से आपको एक क्वेश्चन तो रहेगा ही रहेगा। एनालॉगी से आपका 2-3 क्वेश्चन रहता है, कोडिंग डिकोडिंग से 1-2 क्वेश्चन रहता है। बाकी यहाँ पर नॉन वर्बल की बात करें तो पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग आपका एक क्वेश्चन रहेगा, embedded figure, figure series, cube and dice, counting figure and mirror image, इन सबसे आपका वन वन क्वेश्चन रहने वाला है। तो वर्बल एंड नॉन वर्बल ये आपका दो टॉपिक है रीजनिंग में और ये बहुत ही ईजी है, आप आराम से इसको अगर आप करेंगे तो हो जाएगा ये सब। ओके, अब रीजनिंग के Strategy के बारे में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला जो आपका काम होना चाहिए किसी भी बिगिनर के लिए, ओके, अगर आप बिगिनर हैं तो आपके लिए पहला जो काम होना चाहिए वो होना चाहिए कि इस सिलेबस को आपको कंप्लीट करना है, वर्बल और नॉन वर्बल को। आप किसी भी यूट्यूब चैनल से आप जो है अपने इस सिलेबस को कंप्लीट कर सकते हैं। कोई अच्छी बुक होगी आपके पास, आप उस बुक से जो है आप verbal and non verbal reasoning को जो है आप कंप्लीट कर सकते हैं। तो जो भी यहाँ पर सिलेबस दिया हुआ है, इससे पहले आपको मैंने बताया कि किस तरीके से यहाँ पर ये सभी जो है सिलेबस हैं verbal and non non verbal के। तो इसको सबसे पहले आपको कंप्लीट करना है इस सिलेबस को। जब आपका एक बार सिलेबस कंप्लीट हो जाए, और इसके लिए मोटा मोटी 20 से 25 डेज इनफ है। जब आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए तो सेकंड आपका काम होना चाहिए चैप्टर वाइज प्रीवियस ईयर। तो किरण का चैप्टर वाइज जो है ये आपके लिए रामबाण साबित होगा। अगर आपके पास प्रीवियस ईयर का चैप्टर वाइज है तो प्रीवियस ईयर के चैप्टर वाइज से हर एक टॉपिक का हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चंस अगर आप सॉल्व कर लेते हैं तो आपका रीजनिंग पे बहुत ही ज़बरदस्त कमांड हो जाएगा।
जैसे कि चैप्टर वाइज अल्फ़ाबेट टेस्ट आप बनाएंगे, इसका 100 क्वेश्चंस, एनालॉगी का 100, ये जितने भी टॉपिक आप देख रहे हैं, पेपर कटिंग, एम्बेडेड फिगर, सब का आप 100 100 क्वेश्चन जो है चैप्टर वाइज से आप सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो पहला काम आपका क्या है? पहला काम है आपका सिलेबस कंप्लीट करना। किसी भी यूट्यूब चैनल से आप कर सकते हैं सिलेबस को कंप्लीट, कोई सी भी बुक आर एस अग्रवाल की हो वहाँ से आप कंप्लीट कर लें। जो सेकेंड आपका स्टेज होगा वो होगा कि चैप्टर वाइज, जो प्रीवियस ईयर का चैप्टर वाइज है, तो चैप्टर वाइज से हर एक टॉपिक का 100 क्वेश्चंस आप सॉल्व करेंगे इस बुक से, या कोई सी भी आपके पास प्रीवियस ईयर की किताब है वहाँ से हर एक टॉपिक का 100 क्वेश्चंस। और जो थर्ड आपका स्टेज होगा वो होगा प्रैक्टिस करने का, और सबसे ज़्यादा आपको ध्यान देना है प्रैक्टिस। तो देखिए यहाँ से आप 20 टू 25 डेज़ में सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। चैप्टर वाइज से भी आप 20 डेज़ में पूरे चैप्टर को, पूरे टॉपिक को आप कंप्लीट कर सकते हैं। तो 40 डेज़ आपके हो गए। इसको आप 50 डेज़ भी अगर आप ले लें, उसके बाद आपके पास फिर भी जो है 40 डेज़ आपके पास रहेगा। तो उस 40 डेज़ में आपको ज़बरदस्त तरीके से प्रैक्टिस करना है। किस चीज़ का? तो जो भी 2018 से लेकर 20 तक का जो एग्ज़ाम हुआ है और टीसीएस के द्वारा जो एग्ज़ाम हुआ है, क्योंकि टीसीएस के आने के बाद ही रीजनिंग का लेवल थोड़ा सा हाई हुआ है, तो टीसीएस के द्वारा पूछा गया जितना भी सेट होगा आपका 2018 से 20 तक का SSC का, चाहे वो सीजीएल हो, चाहे वो सीएचएसएल हो, एमटीएस हो, सीपीओ हो, SSC की कोई सी भी एग्ज़ाम हो 2018 से 20 तक का, उसका सभी आपको सेट को बना देना है, ठीक है, अच्छे से उसका एनालिसिस कर लेना है। अगर आपने सिलेबस पहले कंप्लीट कर लिया, फिर चैप्टर वाइज कंप्लीट कर लिया और उसके बाद आप प्रीवियस ईयर 2018 से 20 तक का सभी सेट का आपने प्रैक्टिस कर लिया, तो ये आप निश्चित है कि आपको पेपर जो है वो 15 से 20 मिनट के अंदर में सॉल्व हो जाएगा 99% एक्यूरेसी के साथ, ठीक है, 99% एक्यूरेसी के साथ, और आप एग्जाम में रीजनिंग में बहुत ही अच्छा स्कोर आप कर सकते हैं, ठीक है। मान के चलिए किसी का सेकेंड अटैम्प्ट है, किसी का थर्ड अटैम्प्ट है, उनका सिलेबस कंप्लीट है, तो वो क्या करेंगे, सिलेबस को कंप्लीट करने की ज़रूरत नहीं है, वो सिर्फ चैप्टर वाइज को सॉल्व करेंगे और उसके बाद प्रैक्टिस में लग जाएंगे। बाकी मेरा यूट्यूब चैनल है ही, वहाँ से भी आप जो है रीजनिंग का प्रैक्टिस कर सकते हैं अच्छे तरीके से, ठीक है। अब हम बात करते हैं मैथ्स के सिलेबस के बारे में। मैथ्स का पेपर आपको सॉल्व करना है 25 से 30 मिनट के अंदर में, ठीक है। ये भी आपको दिमाग में लेकर चलना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर टाइम लिमिटेड है, 60 मिनट्स का टाइम है, तो 25 से 30 मिनट आपको मैथ्स के सॉल्व करने के लिए टाइम देना पड़ेगा। मैथ्स में आपका अरिथमेटिक है, अरिथमेटिक से टोटल 10 क्वेश्चन आता है आपका। एडवांस मैथ्स से आपका 10 से 12 क्वेश्चन आता है। अरिथमेटिक में आपके profit and loss, percentage, time and work, time and distance, ratio and proportion, mixture and alligations, ये सब आपका अरिथमेटिक का हो गया। एडवांस मैथ्स में आपका ट्रीगो हो गया, ज्योमेट्री हो गया, मेंसुरेशन हो गया और आपका अलजेब्रा हो गया। यहाँ से आपका 10 से 12 क्वेश्चन रहता है। वेटेज जो है एडवांस मैथ्स का ज़्यादा होता है और आपके 3 क्वेश्चन जो है वो डाटा इंटरप्रिटेशन से आता है, डीआई से 3 क्वेश्चन होता है, तो टोटल 25 क्वेश्चंस आपके आएंगे।
तो अरिथमेटिक के लिए जो है आप क्या करेंगे, आप सबसे पहले तो सिलेबस कंप्लीट करेंगे, ठीक है। जितने भी आपको चैप्टर दिए हुए अरिथमेटिक में उसको पहले आप कंप्लीट करेंगे, ठीक है। अब हम देखते हैं मैथ्स के Strategy के बारे में। तो मैथ्स को आपको कैसे करना है, सबसे पहले आपको सिलेबस कंप्लीट करना है अरिथमेटिक एंड एडवांस का, ठीक है। इसके लिए आपको टारगेट रखना है कि थर्टी डेज़ में आप कम से कम सिलेबस कंप्लीट कर लें। सिलेबस का आप अगर 70 से 80 परसेंट भी अगर आप कवर कर लेते हैं तो आपका काम बन जाएगा। उसके बाद सेकेंड स्टेज वही है कि चैप्टर वाइज से हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चंस का आपको प्रैक्टिस करना है हर एक चैप्टर का। सबसे ज़्यादा आपका ध्यान होना चाहिए एडवांस मैथ्स के ऊपर, trigonometry, geometry, mensuration and algebra, इन सब का आप 100 से लेकर 200 क्वेश्चंस चैप्टर वाइज से आप सॉल्व करेंगे। और थर्ड आपका होना चाहिए प्रैक्टिस, जहां पे आप स्टॉप वॉच लगा के और आप पेपर को सॉल्व करेंगे। 30 मिनट का आप स्टॉप वॉच में टाइम लगाएंगे और पेपर को सॉल्व करेंगे। तो SSC 2018 से लेकर 20 तक का जितना भी एग्जाम हुआ है, CGL, CHSL, MTS and CPO क्या सीपीओ का, इन सभी का आप जो है सेट लगा देंगे प्रैक्टिस के लिए। तो सबसे ज़्यादा आपको ध्यान देना है मैथ्स पे। आपको हर दिन के हिसाब से तीन घंटा आपको मैथ्स में देना ही देना है। रीजनिंग पे आपको कम से कम एक घंटा का टाइम आपको देना है, एक से डेढ़ घंटे का। तो मैथ्स में आप ऐसे करेंगे, अगर आप पहले सिलेबस फिर चैप्टर वाइज के हंड्रेड क्वेश्चंस और उसके बाद अगर आपने CGL 2018 से 20 तक का अगर आपने सॉल्व कर दिया तो ये मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि 50 आउट ऑफ 50 मार्क्स आपको आएगा ही आएगा, ठीक है। अब हम देखते हैं इंग्लिश के सिलेबस के बारे में। तो देखिए इंग्लिश है कि इंग्लिश का पेपर आप 10 मिनट का टाइम रखेंगे कि 10 मिनट में आपको इंग्लिश के पेपर को सॉल्व करना है, ठीक है, 10 मिनट्स में। इसीलिए आपको स्पीड पे ध्यान देना पड़ेगा। इंग्लिश में आपका वोकैबुलरी होगा, फिर ग्रामर होगा और उसके बाद कॉम्प्रिहेंशन होगा। ये इंग्लिश का सिलेबस है, ठीक है। अब इसके Strategy के बारे में देखते हैं कि इसका Strategy क्या होना चाहिए। तो इंग्लिश में देखिए वोकैबुलरी में आपका रहेगा syno, anto, one word substitution, idioms and phrase, misspelled. यहाँ से टोटल जो है 20 मार्क्स आपका रहता है वोकैबुलरी का। तो देखिए 50 में से 20 मार्क्स तो आपके सिर्फ हो गए किसके, तो वोकैबुलरी के। तो आपको ध्यान देना है वोकैबुलरी पे सबसे ज़्यादा। और वोकैबुलरी के लिए आप क्या करेंगे कि प्रीवियस ईयर में का जितना भी क्वेश्चन होगा, देखिए साइनो का प्रीवियस ईयर में कम से कम 1000 है, एंटो का भी 1000 होगा, वन वर्ड का आपका 1400 से 1500 है, ईडियम्स फ्रेज भी वही है 1400 से 1500, और मिस स्पेल्ट आप 500। आप अगर वोकैबुलरी प्रीवियस ईयर का इतना भी वर्ड अगर आप याद कर लिए तो ये 20 में आपका निश्चित है कि 20 आउट ऑफ 20 मार्क्स आपका रहेगा, क्योंकि आप टीसीएस जो है वो प्रीवियस ईयर को ही फॉलो कर रहा है। तो आपके पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि 2021 का भी जो एग्ज़ाम होगा वो टीसीएस के द्वारा ही एग्ज़ाम होगा, तो प्रीवियस ईयर का वेटेज बहुत होगा।
ठीक है। तो वोकेबलरी के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस ईयर, और इसके लिए एमबी पब्लिकेशन की बुक है, चाहे आप किरण चैप्टर वाइज ले लें, ठीक है, ब्लैक बुक, कोई सी भी बुक हो जिसमें प्रीवियस ईयर का ये sino anto one word idioms misspelled दिया है तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। ग्रामर के लिए देखिए, ग्रामर में common error, sentence improvement, active passive and direct indirect. तो ग्रामर से टोटल 12 मार्क्स के रहते हैं। तो प्लिंथ टू पैरामाउंट बुक है ग्रामर के लिए, ये बेस्ट बुक है। मिरर टू कॉमन एरर, ये आपका बेस्ट बुक है। एसपी बख्शी की भी बुक बहुत अच्छी है। तो ग्रामर आप यहाँ से कंप्लीट कर सकते हैं। उसके बाद cloze test, passage, P Q R, fill in the blanks और कॉम्प्रिहेंशन से आपका 18 मार्क्स का रहता है। तो इस तरीके से टोटल 50 मार्क्स आपका इंग्लिश में रहेगा। तो आपका पहला काम क्या होगा, हर दिन आपको वोकेबलरी के लिए 30 मिनट से लेकर 45 मिनट्स का टाइम आपको देना है टिल एग्ज़ाम तक, ठीक है। टिल एग्ज़ाम तक आपको 30 से 45 मिनट का आपको टाइम देना है वोकेबलरी के लिए हर दिन। और वहाँ से आप टारगेट करके चलेंगे कि आपको हर दिन कम से कम 40 जो है क्वेश्चन आपको 40 वर्ड आपको याद करते चलना है बस। जिस तरीके से आप ब्रेकफास्ट करते हैं, लंच करते हैं, उसी तरीके से आपको ये 30 मिनट जो है या 45 मिनट्स आपको वोकेबलरी के लिए देना है और इसमें आपको 40 वर्ड्स याद करते चलना है, ठीक है। ग्रामर के लिए आपको 30 मिनट का टाइम देना है और डेली आपको जितने भी ग्रामर में हैं आपके पार्ट्स ऑफ स्पीच, ठीक है, सेंटेंस, ठीक है, वर्ब एग्रीमेंट, ये सब जितना भी है ये सब आपको जो है डेली पढ़ते जाना है और अपना एक नोट्स बनाते जाना है। कॉम्प्रिहेंशन के लिए आपका जो है मॉक टेस्ट से हो जाएगा, प्रैक्टिस से हो जाएगा। तो इंग्लिश के लिए आपको बस इतना ही करना है। बात करें जीके की, तो जीके सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा क्योंकि आप रीजनिंग में अच्छा स्कोर कर सकते हैं, मैथ्स में कर सकते हैं, इंग्लिश में कर सकते हैं, लेकिन जीके के लिए आपको और भी अच्छे तरीके से मेहनत करना पड़ेगा। और आजकल तो जीके पता ही है आपको कि किस टाइप से पूछता है। तो जीके के लिए भी आपके पास 10 मिनट का टाइम रहेगा जिसमें आपको 25 क्वेश्चन, ठीक है, सॉल्व करना होगा 50 मार्क्स के लिए। तो history, polity, geography and economics, इससे जो है टोटल 14 मार्क्स रहता है एग्जाम में। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी से 10 marks, static GK and current affairs से रहता है आपका 24 मार्क्स एंड कंप्यूटर से 2 मार्क्स। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जीके में सबसे ज़्यादा वेटेज किसका है, static GK and current affairs का। तो स्टैटिक जीके में देखिए टोटल 100 ऐसे टॉपिक्स हैं जिसको आपको कवर करना है आने वाले 4 महीना में। और ये 100 टॉपिक्स कौन सा है ये आपको वीडियो मिल जाएगा, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मैंने 100 टॉपिक्स जो है टीसीएस के द्वारा जितने भी टॉपिक से पूछे गए हैं 2018 से 20 तक का, वो सब मैंने कलेक्ट करके यहाँ पे 100 टॉपिक्स आपको दिया है पढ़ने के लिए। ओके, Current affairs आपको जो है एक साल का प्रिपरेशन करना पड़ेगा, लास्ट 1 ईयर का, और आपको सबसे ज़्यादा ध्यान इस पे देना है। और अभी से ही आपको 1 घंटा आपको देना होगा स्टैटिक जीके और Current affairs पे। उसके बाद जो सेकंड वेटेज है वो आपका हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स से है, इस पे फिर आपको टाइम देना है क्योंकि ये 14 मार्क्स का है। फिर साइंस सेक्शन पे और फिर कंप्यूटर पे। तो इस तरीके से जो है आपको जीके के लिए प्रिपरेशन करना है।
और मैंने जो है यूट्यूब चैनल पे जो है स्टार्ट किया है रात के 9 बजे से जो क्लास जीके का दंगल के रूप में, ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि टीसीएस 2018 से लेकर 20 तक में जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक से क्वेश्चन आए हैं उन सब का जो है मिसलेनियस क्वेश्चन जो है यहाँ पर आपसे पूछते हैं, ठीक है, उसका टेस्ट होता है, तो वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। बाकी जो है CGL 2021 के लिए बहुत ही जल्द मेरे एप्लीकेशन पे एक कोर्स लॉन्च होगा जहां पर रीजनिंग का जो है चैप्टर वाइज होगा आपका, ठीक है, ग्रामर इंग्लिश में जो है आपका वोकेबलरी पूरा कंप्लीट करवा देंगे, जीके में जो है ये जो 100 टॉपिक्स है वो आपका कवर होगा, ओके। और बाकी जो है आपका मॉक टेस्ट रहेगा, बहुत सारे इंडिविजुअल सेक्शनल टेस्ट रहेंगे, Current affairs भी रहेगा। ये सब चीज़ का एक कोर्स लॉन्च होगा सीजीएल का, जो कि फर्स्ट जनवरी से जो है स्टार्ट वो हो जाएगा। ओके गाइस, तो इस तरीके से आपको प्रिपरेशन करना है इस एग्ज़ाम के लिए और कोशिश करना है कि आप अपना स्कोर बहुत अच्छा लाएं। तो कोई भी आपको फर्दर डाउट होगा तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है, कोई भी क्वेरी होगी उसके रिगार्डिंग उसका रिप्लाई आपको मिलेगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, उम्मीद है कि आप इन सब चीज़ को फॉलो करेंगे, ठीक है। तो फिर तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, और इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए फिर ऑल द बेस्ट।